तो गाइस आज मैं आपको बैंक निफ्टी में सिर्फ दो सौ रुपये से भी आप ट्रेडिंग कर सकते हो और मैं आपको फुल लाइव दिखाने वाला हूँ। तो चलिए गाइस सिंपल हम groww app को ओपन कर लेते हैं। तो गाइस एफ एन ओ में ट्रेडिंग करने के लिए सिंपल आपको आ जाना है, यहाँ पे देख सकते हो एफ एन ओ का सेक्शन, इसमें आपको आ जाना है। उसके बाद यहाँ से आप निफ्टी भी सिलेक्ट कर सकते हो और बैंक निफ्टी, तो जो कि मैं आपको बैंक निफ्टी में दिखाने वाला हूँ। तो सिंपल हमने बैंक निफ्टी सिलेक्ट कर लिया। तो गाइस यहाँ पे भी हम तीन नवंबर का एक्सपायरी डेट सेलेक्ट किया है हमने, और उसके बाद यहाँ पे सबसे कम वाला प्रीमियम वाला हम स्ट्राइक प्राइस देखेंगे, जो कि यहाँ पे देख सकते हो जो बत्तीस हज़ार पाँच सौ का है। इसके लिए सिर्फ हमें साढ़े पाँच रुपये प्रीमियम पेड करना पड़ रहा है, जो कि एक बहुत ही कम है। तो गाइस अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो हमारा जो मार्जिन निकल के आता है जो कि हमें लगेगा एक सौ छत्तीस रुपये के करीब। तो जो कि देख सकते हो गाइस डेढ़ सौ रुपये से भी कम है। तो गाइस सिंपल आपको इस पर क्लिक करके आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे हमें बाय एंड सेल करने का ऑप्शन आ जाता है। तो सिंपल हमें बाय करना है पुट। तो गाइस पुट हम इसलिए बाय कर रहे हैं क्योंकि अभी मार्केट का सेंटीमेंट है जो कि पूरा डाउन साइड है, इसलिए हम पुट में हमारा पैसा बनेगा अभी। तो सिंपल हम बाय पे क्लिक कर देते हैं। तो बाय पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे भी आप देख सकते हो, तो यहाँ पे आप प्राइस लिमिट भी लगा सकते हो और यहाँ पे एक क्वांटिटी रहता है जो कि पच्चीस क्वांटिटी का एक लॉट रहता है बैंक निफ्टी का। तो सिंपल हम इतना ही रहने देंगे और उसके बाद यहाँ पे लिमिट लगा देते हैं हम पाँच रुपये का। नहीं तो चलिए हम मार्केट प्राइस पे ही बाय कर देते हैं जो कि है पाँच पॉइंट बीस रुपये। तो चलिए हम बाय कर देते हैं सिंपल। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा ऑर्डर है जो कि कंप्लीट हो गया है। तो गाइस यहाँ पे मैंने बैंक निफ्टी का दो लॉट टोटल बाय कर लिया है, जो कि यहाँ पे देख सकते हो अभी लॉस चल रहा है मुझे फोर्टी फाइव रुपीज़ और इसके लिए मार्जिन लगा है मुझे जो कि है यहाँ पे देख सकते हो आप, मैं आपको दिखा देता हूँ डिटेल्स में। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हो जो टोटल मार्जिन लगा है मुझे जो कि है तीन सौ पाँच रुपये। यानी गाइस आप तीन सौ से पाँच सौ रुपये के बीच में आप बैंक निफ्टी में ट्रेडिंग कर सकते हो।
तो गाइस यहाँ पे हमने बाय ऑर्डर तो सक्सेसफुल ऑर्डर कर दिया, बट अभी सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है stop loss लगाना एंड target लगाना। तो गाइस मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, क्योंकि गाइस अगर हमने stop loss नहीं लगाया तो हमारा लॉस भी हो सकता है। तो गाइस मैं आपको आगे target लगा के दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको stop loss भी दिखा देता हूँ। तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एग्जिट पे क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पे हमने दो लॉट बाय किया है, जो कि आप हर एक लॉट के लिए अलग-अलग से target एंड stop loss लगा सकते हो। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सिंपल मैं एक लॉट कर देता हूँ यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे तो अभी target के लिए सिंपल आपको प्राइस लिमिट रहने देना है और उसके बाद यहाँ पे आपको target डाल देना है, जो कि चलिए मैं डाल देता हूँ यहाँ पे target प्राइस। तो गाइस जो प्राइस है अगर आप लिमिट प्राइस डालते हो तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने पचास रुपये डाल दिया कि पचास रुपये आएगा तब ये एग्जीक्यूट हो जाना चाहिए। बट यहाँ पे प्राइस क्या दिखा रहा है कि आपका प्राइस इतने से इतने के बीच में होना चाहिए, जो कि यहाँ पे दिखा रहा है बत्तीस पॉइंट पैंतालीस। तो चलिए हम डाल देते हैं, बत्तीस रुपये डाल देते हैं। उसके बाद आपको सिंपल क्लिक कर देना है सेल पे। तो देख सकते हो जो सेल ऑर्डर है सक्सेसफुली प्लेस हो गया है।
और जो कि आपको यहाँ पे डैशबोर्ड पे दिखने लगेगा यहाँ पे। अभी चलिए stop loss मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। तो सिंपल आपको फिर से इसी पे क्लिक करना है, उसके बाद एग्जिट एंड यहाँ पे आपको नीचे क्लिक कर देना है एडवांस ऑप्शन पे। उसके बाद आपको stop loss order and continue. और यहाँ पे गाइस आपको दो प्राइस डालना रहेगा, एक रहेगा ट्रिगर प्राइस एंड दूसरा रहेगा लिमिट प्राइस। तो आपको करना क्या है, सिंपल यहाँ पे तीन रुपये डाल देना है। जस्ट मैं एग्जांपल बोल रहा हूँ क्योंकि जो प्रीमियम चल रहा है जो कि चार रुपये प्रीमियम चल रहा है इसका। और उसके बाद आपको प्राइस लिमिट डाल देना है दो रुपये। आप अपने हिसाब से stop loss लगा सकते हो, जस्ट मैं आपको एग्जांपल दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे होगा क्या, जब ये प्रीमियम है तीन रुपये से नीचे जाएगा तो मेरा जो ऑर्डर है एग्जीक्यूशन हो जाएगा और तीन से दो रुपये के बीच में जो ऑर्डर है सेल कर दिया जाएगा। और मान लीजिए अगर आप जो प्राइस लिमिट है पाँच रुपये डाल देते हो तो यहाँ पे इस टाइप से आपको दिखाएगा trigger price should be greater than limit price. तो मतलब यही होता है कि आपको जो प्राइस लिमिट है उसको कम रखना है। तो इस टाइप से देख सकते हो यहाँ पे भी दिखाने लगा। तो सिंपल चलिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो सेम प्राइस भी डाल सकते हो आप चाहो तो। तो इस टाइप से मैंने डाल दिया। अभी मैं सिंपल क्लिक कर देता हूँ सेल ऑर्डर पे। तो देख सकते हो गाइस जो हमारा सेल ऑर्डर है सक्सेसफुली हो गया है। तो हमारा दोनों ऑर्डर लग गया है, एक ये रहा हमारा target प्राइस एंड ये रहा हमारा एस एल यानी stop loss. तो इस टाइप से गाइस आप दोनों ऑर्डर बहुत ही आसानी से लगा सकते हो। और गाइस मैंने ये सिर्फ एक ऑर्डर के लिए लगाया हुआ है, आप चाहो तो दोनों ऑर्डर के लिए सेम टाइप में लगा सकते हो। और अगर कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हो। और गाइस जो भी मुझे प्रॉफिट हो गया फिर लॉस होगा मैं आपको फुल अपडेट्स देने वाला हूँ।
सो गाइस यहाँ पे मैंने बैंक निफ्टी का पुट ऑप्शन को जो दो लॉट बाय करके रखा हुआ था उसको फाइनली सेल कर दिया है कल के दिन, क्योंकि कल मुझे इसका प्राइस मिला था टू पॉइंट सेवेंटी रुपीज़ और इसमें हमने कुछ लॉस बुक किया है जो कि मैं आपको आगे कॉन्ट्रैक्ट नोट में दिखाने वाला हूँ। तो चलिए गाइस मैं अभी आपको कॉन्ट्रैक्ट नोट दिखा देता हूँ। सो गाइस यहाँ पे भी आप देख सकते हो हमने दो लॉट के लिए पेड किया था मार्जिन जो कि था तीन सौ पाँच रुपये और उसका चालीस रुपये कुछ ब्रोकरेज लगा, सात रुपये और भी चार्जेस लगा था, आई जी एस टी लगा था। और उसके बाद इस ये सब टोटल चार्जेस मिला के हो जाता है तीन सौ बावन रुपये जो कि हमने पेड कर दिया था एफ एन ओ ये दो लॉट के लिए। तो बाकी मैं अभी आपको सेल कॉन्ट्रैक्ट नोट दिखा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे भी आप देख सकते हो जब मैंने सेल किया था इसको दोनों लॉट को एक साथ में, तो यहाँ पे मुझे मिल गया था एक सौ पैंतीस रुपये और एक सौ पैंतीस में से फिर एक कट हो जाता है कुछ इस टाइप का, ये बीस रुपये ब्रोकरेज लग जाता है और उसके बाद तीन पॉइंट कुछ आई जी एस टी लगा और इस टाइप के चार्जेस वगैरह कट के जो कि मुझे मिलता है एक सौ ग्यारह रुपये। तो अभी हम कैलकुलेट करें अगर, तो हमने पेड किया था दो लॉट के लिए चार्जेस पकड़ के तीन सौ बावन रुपये
और उसके बाद हमें मिला है जो कि हमने सेल कर दिया था कल, तो हमें मिल गया एक सौ ग्यारह रुपये। तो इस टाइप से हमें टोटल लॉस होता है, जो कि यहाँ पे देख सकते हो टू फोर्टी वन रुपीज़ का हमें टोटल लॉस बुक कर लिया है इन दोनों ट्रेड में। सो गाइस, इस वीडियो में मैंने आपको फुल डिटेल्स में बताया हुआ कि आप किस प्रकार से कॉल या फिर पुट ऑप्शन को कैसे बाय कर सकते हो, उसमें कैसे target लगा सकते हो, कैसे stop loss ऑर्डर लगा सकते हो, जो कि यहाँ पे इस वीडियो में आप इजीली देख सकते हो। सो बस गाइस, आज का वीडियो यही था और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। सो thank.